प्रियांका गंदी दि प्रियांका गंदी दि प्रियांका जी संदर्श करो प्रियांका जी संदर्श करो प्रियांका गंदी प्रियांका गंदी दि प्रियांका गंदी दि प्रियांका गंदी अपन्या समिवाल सिद्गा कोड़ता हो नाम नर्शी मरटिकरू Capital City of Hyderabad to Yuvashangarshana Sabha and also to announce Hyderabad Declaration for Youth जो तलंगान माता हमारा जान में सोने जी है वो माता का बेटी आप है आप हमारा बैन है आप हमारा अमानत है आप हमारा परिवार है इसलिए आज ये जिम्मेदारी ये रेजलूशन आपके नेत्र तुमें हम उठाए आपका मदद आप हमेशा ये तलंगाने के बारी में सोचना मदद करना जो वादा हम किये आगे जाने के लिए आपका आशिर्वा चाहिए आपके मदद चाहिए प्रियांकाजी इसलिए सब के तरफ से चार करोड तलंगाना के जनिकता के तरफ से मेरा गुजारीच ये है आप पूरा इंदुस्तान अलगे ये तलंगाना माता सोन्याजी नी दिये ये तलंगाना को रक्षा करना ये तलंगान को भचाना ये तलंगान तरक्की आगे ले जाने के जिये लिए वो जिम्मेदारी आप हम उमीद करते आप ये जिम्मेदारी निभाएगा ये जिम्मेदारी उटाएगा दन्यवाद प्रियांकाजी दन्यवाद जय सोनियमा जय सोनियमा नया इंदिरमा जय बोलो तलंगाना जय बोलो तलंगाना पहनो और भाईयों आप इतनी बड़ी तादाद में आज यहां आए हैं गर्मी में मेरा इंतजार किया है और मेरे आने के बाद मेरा स्वागत इतने प्रेम से आपने किया है इसके लिए मैं आपकी बहुत बहुत आभारी हूँ स्री मानिक राव ठाकरे जी स्री रेवन द्रेटी जी श्री भटी विक्रम रकारका जी श्री उत्तम रेटी जी श्री जीवन रेटी जी श्री जानर रेटी जी श्री हनुवन तारा जी श्री पोनल्ला लक्ष्मया जी मौमद अजारुदीन जी श्री बल्राम नायक जी स्रीवती रेनुका चोधरी श्री अली शब्बीर जी, शी तक्का जी, श्री मदुगाट जी, श्री जगारेटी जी, श्री केराजु जी, श्री नर्सिमारेटी जी, वामसी जी, संपत जी, नदीम जावेद जी, और रोय चोधरी जी यहाँ पर उपस्तित मंच पे सारे कॉंग्रेस पार्टी के नेतागर्ण, पदाधिकारी, और यहाँ पर जितने भी उपस्तित कॉंग्रेस पार्टी के कारी करता हैं, आप सबका इस सभा में बहुत बहुत स्वागत आप तलंगाना को मा बोलते हैं, यह एक जमीन का टुकडा नहीं है आपके लिए, ना एक नक्षे पे बनाई हुई लकीर है, यह आपके लिए वो धरती है, जिसे आप मा समान मानते हैं, जिसके लिए आपके दिल में वो श्रद्धा है, वो प्रेम है, और वो निष्ठा है, जो एक बेटे या एक बेटी की अपने मा के प्रती होती हैं, शाइदा फट जाएं तो देख पाएं, इस धरती के लिए दिख रहे हुएं, इस धरती के लिए सैक्रो लोगों ने कुर्बानी दी, भी श्रीकांता चार्या और सैक्रो अमर वीरों ने, तलंगाना के लिए एक सपना देखा था, और उस सपने के लिए उन्होंने अपना जीवन दिया, मित्र लारा, मित्रु लारा, कोशिश करूँगी, तलंगाना विध्यार्ती, अमर वीरलू, एया कांग शाल कोसम, आत्म बिलदानलू, चे सुकुन नरू, ठीक बोला, उनकी क्या इच्छा थी, उनकी क्या आशा थी, उनकी इच्छा थी, उनकी लड़ाई थी, कि यहां के युवाओं के लिए रोज़गार बने, कि आने वाली पीडियों को अपना पूरा हक मिले, उनके साथ जाद्ती नहों, किसानों के लिए उन्होंने ये सपना देखा था, कि उनको पानी मिले, फसलों का सही दाम मिले, कर्स का बोज न उठाना पड़े, अपनी बेहनों के लिए ये सपना देखा था, कि पूरी तरह से उन्हें भी अपना हक मिले, और सारी सुविधाएं मिले, बारंगल, रेंगारेडा, रेड़ी, नल गुंडा, करीम नगर, महबूब नगर जैसे शहर मी हैदरबाद की तरे विक्सित हो उनका नाम भी पूरी देश दुनिया में मशूर हो ये शहीद जिन्होंने तेलंगाना के लिए अपना जीवन दिया ये चाहते थे कि बाबा साहेदं बेटकर, महात्मा फूले जी, कौमरंभीम जी का जो सपना है वो साकार हो सब को समाजिक न्याए मिले, सब को समान हक मिले पूरे तेलंगाना का यही नारा था, नीरू, निद्दलू, नियमा कालू पानी, फंड्स और रोजगार, यही आप सब का नारा था इसके लिए सैक्रो कुर्बानिया दी गई, किसान, युवा, महिलाए, दलेत, आदिवासी सब अंदोलन के नायक थे, यहां की बेटे, यहां की बेटियां इस अंदोलन के नायक थे ऐसा कोई एक नेता नहीं था, जिसने इस अंदोलन को आगे बढ़ाया, यह आप का अंदोलन था तैलंगाना की धरती के बेटे और बेटियों का अंदोलन था उन्होंने कुर्बानिया दी, उन्होंने आप दोलन किया और इन कुर्बानियों की वज़े से आज हम तैलंगाना प्रदेश में खड़े हैं आप तो जानते ही होंगे, मेरे परिवार ने भी कई कुर्बानिया दी इस देश के लिए इन रमा भी शहीद हुई मिट्टी के लिए कुर्बान होने का मतलब क्या होता है ये मैं जानती हूँ, मेरा परिवार जानता है और समझता है जब हम सब कहते हैं कि किसी की शहीद, किसी शहीद की कुर्बानी वियर्थ नहीं होनी चाहिए, तो इसका मतलब क्या होता है मेरे परिवार के सदस्य जानते हैं और यहां ते लंगाना में एक-एक फुरुष ऐक-एक महिला जानती है क्योंकि आप मेंसे हजारों लोगों ने यही गरबानी दी अपने प्रदेश के लिए और अपने देश के लिए कुर्बानियां एक विचार के लिए दी जाती है दिल में जो इनसान जिस चीज में विश्वास करता है जिस के लिए लड़ता है उसके लिए कुर्बानी दी जाती है जब सेक्डों युवाओं ने तेलंगाना के लिए कुर्बानी दी तो मेरी माँ सोनिया जी ने गहराई से ये समझा कि यहां की आवाज क्या है यहां की जनता क्या चाहती है और मुझे याद है कि एक सरल निरने नहीं था एक तने से एक मुश्किल निरने था क्योंकि अगर सोनिया जी उस समय सत्ता के बारे में सोचती या अपनी पार्टी के लिए राजनीती के बारे में सोचती तो शायद ये निरने नहीं ले पाती लेकिन सोनिया जी ने आपके बारे में सोचा आपकी इच्छा के बारे में सोचा जो अंदोलन आपने बनाया था उसके बारे में सोचा जो आप चाहते थे उसको सुना समझा और तब ही ये निरने लिया गया तेलिंगाना जब बना तो ये स्पश्ट था कि ये प्रदेश अपना रास्ता अपने आप तेह करेगा सब की यही इच्छा थी और आशा थी कि एक मजबूत प्रदेश बनेगा कि जितनी आशाएं अंदोलन में व्यक्त की गई थी जितने बलेदान दिये गए थे उनका आदर होता और सब चाहते थे कि चाहे हमारी सरकार बने चाहे किसी और की सरकार बने लेकिन तेलंगाना एक नया प्रदेश बना है अपने अंदोलन से उभरा है इसमें सब किसान, दलेट, आदिवासी, जनता, युवाज सब शामिल हुए तो हम सब चाहते थे कि कैसी भी सरकार आए चाहे हमारी सरकार भी नहो लेकिन तेलंगाना के लिए कुछ अच्छा करके जाएगी और कुछ बनाएगी और आपको विकसित मनाने के लिए दिन रात काम करेगी लेकिन अफसोस की बात है कि जो सपना और जो आपकी इच्छा थी नीरू, निदलू, नियमाकालू की वो अभी तक पूरी नहीं हुई आज परिस्थितियां ये है कि सत्ताधारी नेताओं को ही पानी मिल रहा है सारा फंड सत्ताधारी नेताओं को ही मिल रहा है और सारी जो नौक्रिया हैं यहां के युवाओं को मिलने के बजाए उनके करीबियों और उनके दोस्तों को मिलती हैं यह आपका सपना नहीं था बी आरेस सरकार यहां एक शासन चला रही है जिसमें आपके सपने सरकार नहीं हो पा रहे हैं उनको शायद यह लगता है कि यह प्रदेश उनकी जागीर है और वे इसके नए जागीरदार है लेकिन इसके लिए आप नहीं लड़े इसके लिए आपके बेहनों आपकी भाईयों ने बलिदान रही दिया इसके लिए आपका आदोलन नहीं चला आपका आदोलन इसलिए चला कि आपको अपना पूरा हक मिले कि जितने रोजगार बन रहे हैं तो यहां के युवाओं और युवतियों को मिले और इसलिए जब B.R.S. की सरकार ने कहा कि वो आपको कर्ज मुक्त करना चाहती है और ये वादा दिया ढाई लाग किसानों पर आज भी डेर लाग रुपे का कर्ज है ढाई लाग किसानों पर एक एक किसान पर कर्ज है और आपको अभी तक कर्ज मुक्त नहीं किया है अपना वादा पूरा नहीं किया 8000 किसानों ने 2014 से लेकर आज तक आत्महत्या कर डाली रोजाना रोजाना लगबग तीन किसान आत्महत्या करते हैं केसी आर जी ने कहा था कि हर घर में एक नौकरी देंगे मैं आप सबसे पूछना चाहती हूं आपके घरों में नौकरी मिली की नहीं नहीं मिली नहीं यहां के हाल में यहां के 40 लाक युवा बेरोजगार है 2018 में इन्होंने कहा था कि हर महीने 3000 रुपए बेरोजगारी का भत्ता मिलेगा आपको मिल रहा है यह भत्ता अगर भत्ता देते तो एक युवा को आज डेल लाक से जादा रुपए मिलते क्या मिल रहे हैं आपको क्या मिले आपको दो लाक नौकरियों के पद खाली पड़े हैं सरकार में भरे नहीं गए हैं आपको नहीं दिए गए भरतियों का खाल देखिए टी पिएस सी का पेपर लीक हो गया कोई एक्शन लिया इन्होंने किसी पे कारवाई हुई जिन बच्चों ने मेहनत से पढ़ाई की थी जिनके माता पिता ने अपनी मेहनत और इमानदारी की कमाई से उनकी फीज दी थी ट्यूशन के लिए उनकी कोई मदद कोई सहायता हु तो पिछले नौ सालों में बारह स्टेट यूनिवर्स्टी में एक भी भरती नहीं हुई है सोचिए आप उस्मानिया जैसी तमाम यूनिवर्स्टीस टीचर्ज और फंड की कमी से जुड़ रही हैं एक भी सरकारी यूनिवर्स्टी नही नहीं बनाए गई प्राइवेट य साथ होती है कि आधी जन्ता तो उसको दे नहीं पाती स, C, S, T, O, P, C, Minorities के लिए 15,000,00,000 विद्यारतियों के 4,000,00 करोड दबा कर बैठी है सरकार और कुछ नहीं किया है भर्तियां नहीं हो रही है ध्यापकों की कोई नौक्रियां नहीं मिल रही है युवाओं की तो ये परिश्टितियां है आज आपकी आपको बोहत चीजे कहीं गई थी बहत वादे किये गए थे लेकिन वो वादे पूरे नहीं किये आप शायद जानते नहीं होंगे अग्या है, कि बच्चों के स्कूलों में बच्चों के स्कूल भी कम हो गए हैं कम बच्चे इनरोन हो रहे हैं परचालाओं में और शिक्षा का ही बजट कम कर दिया है आप सोचे आप सोचे एक एक व्यक्ति पर कही न कही इसे कर्द है हर व्यक्ति के उपर हजारों रुपए का किसी न किसी तरह से कर्द है आपका पैसा सारा कहा गया आपकी संपत्ति कहा गई जो बड़े-बड़े सपने आपको दिखाए थे जो आपकी आशाएं थी जिसके लिए आपने अंदोलन किया अपना एक नया प्रदिश्क बनाया उन आशाओं का क्या हुआ आपको एक ऐसी सरकार मिली जिसने आपके सपने तोड़े तो आप आपको देख करना पड़ेगा बेहनों और भाईयों कुछ महीनों में यहां पे भी चुनावाएगा मैं हर रोज पिछले दो हफतों से करनाटका में प्रचार के लिए जा रही हूँ आज आखरी दिन हैं वहां खुब भाशन लेके आई हूँ और क्या कहती हूँ मैं वहां आप भी सुन लीजिए कि देखिए ये प्रदेश ये देश आपका है और खास तोर से तिलंगाना जहां पे आपने युवावन बलिदान विया इस प्रदेश को बनाने के लिए ये आपका है इसकी सुरक्षा इसको सम्हालना इसके भविश्य को मस्बूत बनाना आपका भी करतव है सबसे बड़ी जिम्मेदारी आपकी है जब आप एक सरकार को चुनते हैं तो अगर आप जागरुक नहीं बनते अगर आप ये नहीं देखते कि सरकार ने हमारे क्या किया कैसी स्कीम्स बनाई हमारी आज परिस्तितिया कैसी है पहले से सुद्री है कि पहले से ज़्यादा मुश्किल परिस्तितियों में है हम और उस जागरुक ताके साथ आप नई सरकार नहीं चुनेंगे तो नुक्सान किसी ने टाका नहीं होगा बेहनों और भाईयों नुक्सान आपका होगा नुक्सान मेरी बेहनों आपका होगा आपके बच्चों के भविश्य का होगा तो ये चीजें बहुत गहराई से आपको समझनी चाहिए आपने अपना पूरा अंदोलन देखा आज आप यहाँ पे जब मुझे कहते हैं कि मैं इंदिरामा जैसी एक नहीं इंदिरामा हूँ यह हल्की बात नहीं है बेनों और भाईयों यह हल्की बात नहीं है जब आप ऐसे कहते हैं तो मुझे अपनी जिम्मेदारी का एसास होता है क्योंकि आप उस महिला को याद कर रहे हैं जो 40 साल से पहले ही गुजर चुकी है शहीद हो गई देश के लिए 1984 में आज हम 2023 में हैं लेकिन आप उनको श्रद्धा के साथ श्रद्धा पूरवक प्रेम के साथ याद कर रहे हैं और आप अभी भी आशार रख रहे हैं कि उनकी तरह कोई आपकी मदद करे क्योंकि वो एक इमानदार नेता थी अपनी देश के लिए समर्पित थी और आपके भविश्य के लिए समर्पित थी तो जब आप ऐसा कहते हैं तो मेरे मन में एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी का एसास होता है कि आपके सामने खड़े होकर मैं ना जूटे वादे कर सकती हूँ ना जूटी बातें बता सकती हूँ और आपके सामने जब मैं खड़ी होती हूँ तो इमानदारी से मैं सच बोलना चाहती हूँ और मैं यही कहना चाहती हूँ जिसमें आपकी भलाई है इसलिए आपने सुन्या अम्मा का नाम भी लिया और आपको मालूम है कि आपके प्रदेश को बनाने में उनकी भूमिका बहुत रही मैं उनकी बेटी हूँ यहाँ अगर आपके सामने खड़ी हूँ तो मैं समझती हूँ कि यह निर्ने उन्होंने पूरी जिम्मेदारी से लिया और वे भी आपके लिए आज जीवन समर्पित रही तो आप आपकी भलाई की बात क्या है आपकी भलाई की बात यह है कि आप एक दम जागरुक बने आज कल जैसे राजनीती यहाँ चल रही है पूरे देश में कि काम कोई नहीं कर रहा है दूसरों के काम पर अपना नाम डाला जा रहा है चुनाओ के समय आपकी बातों को करने के बज़ाए दुनिया भर की बाते चल रही है धर्म के नाम पर जाती की नाम पर आपको गुमराख किया जाता है आपके जजबातों को उभारा जाता है ताकि आपका वोट मिल जाए सत्ता मिल जाए और उसके बाद कोई काम करने की जरूरत नहीं है क्योंकि पाथ साल बाद फिर से आपके जजबातों पर वोट मांगेंगे, अपने काम पर वोट नहीं मांगेंगे, विकास पर वोट नहीं मांगेंगे, ये जो बाई बाई मोदी बाई बाई के सियार आपने लिखा है, अगर आप सच मुछ बाई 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 चाहते हैं, तो अपनी जिम्मेदारी को समझे जो पार्टियां आपको बता रही हैं उनको परकिए पढ़िए देखिए कॉंग्रेस पार्टी क्या कह रही है आज ये हैदरबाद का यूथ डेक्लिरेशन किया गया ये आपके सम्माँ आपका सम्मान है कि हम आज ये डेक्लिरेशन कर रहे हैं और हम सब नेता यहां बैठे हुए सब जो यहां मौझूद है इस डेक्लिरेशन के लिए आपके प्रती जवाब देब बनेंगे अगर हमारी सरकार बनेगी पाँच साल बाद ये काम नहीं किये गए तो हमें निकाल देना क्योंकि आज अगर हम सब ये इस मंच में बैठे हैं तो आपने बिठाया है आपने बिठाया है और इसका एसास हम सब के दिलों में होना चाहिए इस यूथ डेक्लिरेशन में ये कहा हमने कि आंदोलन में शहीद परिवारों के लिए शहीदों के परिवारों के लिए एक सगर से को जरूर सरकारी नौकरी मिलेगी हम ये भी कह रहे हैं कि शहीदों के माता पिता या उनकी पत्नियां को पच्चीस हजार रुपे की मांसिक पेंशन दी जाएगी दो लाग सरकारी पत्जों आज खाली पड़े हैं इनको एक साल के अंदर अंदर हम भरना चाहते हैं और इसका पूरा प्रयास करेंगे जो S.C.S.T.O.B.C. का बैकलग है भरतियों में इसको हम पूरा करेंगे भरति के लिए हर साल एक जॉब कैलिंडर बनाया जाएगा इसमें आपको पता चलेगा कि भरति के इंतिहान कब हैं और इनके रिजल्ट कब आएंगे ताकि स्कैम्स और घोटाले कम हों बेरोजगार युवाओं के लिए हर महीने चार हजार रुपए बेरोजगारी भता हम कह रहें देंगे और यह उस तरह का भता नहीं होगा जो आज तक आपने देखा नहीं है जो केसी आर जी ने आपको वादा करके बताया था हम ये निन्ने ले रहे हैं कि आपको बिलेगा और ये हम पूरा प्रयास करेंगे कि जल्दी से जल्दी अगर सरकार बने तो ये काम शुरू होगा प्रदेश के साथ जोन्स में एम्प्लॉइमेंट एक्सचेंज बनाना चाहते हैं हम और हर जिले में जैसे रेवनची ने भी आपको बताया स्किल डिवेलप्मेंट सेंटर बनाये जाएगा तलंगाना में सरकारी सहायता पाने वाली प्राइवेट कमपनीज की भरतियों में तलंगाना के युवाओं को 75 प्रतिशाता रक्षन मिलेगा स्पेशल गल्फ सेल बनेगा जिसमें जो गल्फ के देशों में रोजगार के रास्ते बनते हैं उनकी सुविधा आपके लिए बनाई जाएगी शिक्षा को बढ़ावा दिया जाएगा इन्होंने शिक्षा की बजट कम की है आप सोचिए कि किस तरह का भविश्य बनाना चाहते हैं आपके लिए अगर स्कूल ही नहीं खुलवा रहे हैं अगर शिक्षा की बजट कम हो रही है SC, ST, OBC, Minorities और EWC, EWS के जरूरत मंद बच्चों के लिए फीज का रिइंबस्मेंट किया जाएगा जो चार हजार क्रोड सरकार के ड्यूज है वो क्लियर किये जाएंगे हमा मेडक में नई इंटेग्रेटिड यूनिवर्स्टीज बनाए जाएंगी शिक्षा प्राप्त कर रही 18 साल से उपर की लड़कियों को एलेक्ट्रिक स्कूटर मिलेगा आए ये मुझे भी पसंद है ये वाला चार नई ट्रिपल आईटी बनाना चाहते हैं हम वर्ल्ड क्लास की स्पॉर्ट्स उनिवर्सिटी ये सब काम हम करना चाहते हैं और इसके इलावा बहुत सारी चीजें इस यूथ के जो ये जो आपने ये जो डिसिजन लिये हैं उसमें लिखे गए हैं आप सब को पढ़ना चाहिए और सब को अच्छी तरह से समझना चाहिए तो अंत में मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि अगर आज आपको अपने भविश्य को बचाना है अपने प्रदेश को आगे बढ़ाना है अपने देश को घलत तरह की राजनीती से बचाना है और एक ऐसी राजनीती स्थापित करनी हैं जिसके लिए जनता सर्वो परी है तो आपको जागरुक बनना एक दम सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज यही है आपको जागरुक बनना पड़ेगा मैं यही मांगने आई हूँ आपसे बार बार आपसे मिलती रहूंगी बाते करती रहूंगी और मेरी इच्छा यही है कि जो सपने शहीदों ने आपकी बेहनों आपके भाईयों ने आपके प्रदेश के लिए देखे जिन सपनों को साकार के लिए करने के लिए तोन्य अम्मा ने और कॉंग्रेस पार्टी ने ये दिन ने लिया था और जिस प्रदेश के लिए इंदिर अम्मा ने दिन रात काम किया था वो एक विक्षित मजबूत प्रदेश बने जो पूरी दुनिया में मशूर रहे यही मेरी इच्छा और आशा है आप सबने बहुत बहुत ध्यान से मेरी बातों को सुना इसके लिए मैं आपको बहुत धन्यवाद देती हूँ एक बार मेरे साथ कहिए जैहिन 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 जैहिन